बॉलिवर इंडस्ट्री में देखा जाए तो वाकई में बात जब होती है खासतोर पस टार्गेट्स की तो कई ऐसी बाते सामने आती हैं जिसे सुनकर लोग चौक जाते हैं आज हम आपके वीश बात कर दे जा रहे हैं श्वेता नंदा बच्चन के बारे में श्वेता नंदा बच्चन वो स्टार्गेट है जिनके बारे में आपने सोना होगा कि वो हमीशा ही अपनी बात बेबात के बयानों से रखती आई हैं जिनहीं कहा जाता है कि भले ही वो ना किया हो लेकिन इसके बावजुद वो एक ऐसी स्टार किड है जो की बेबाप बयान किसी को भी लेकर देती है वह इस बात से अंजान नहीं कि सल्मान खान उनकी ही सिस्टर-in-law यानि कि एश्वर्या राइबच्छन के एक्स रह चुके हैं लेकिन फिर भी सल्मान की बीच शेर करने वाले हैं जो उन्हों नहीं की थी तो इतिजार की इस बात का दोस्तों आईए देखते हैं यह स्पेशल रिपोर्ट श्वेता बच्चन के इंचर्विव से जुड़ा देखिए स्पेशल रिपोर्ट अमिताब बच्चन की बीटी श्वेता नंदा बच्चन के बारे में हमने आपके बीच कई बाते शेर की कई बाते हमने आपको बताई है श्वेता नंदा बच्चन के बारे में अब तक लेकिन दोस्तों क्या आपको मालूम है अमिताब कि ये बेटी शुरिता जो कि अपने भावी एश्वर्या और अपने भाई अभिशे की बहुत करीब है उन्होंने एश्वर्या और सलमान को लेकर कुछ ऐसे स्टेटमेंट दिये थे जो कि ये सालों तक याद किया जाएगा जिसे भोलना कभी भी आसान नहीं रहा एक समय ऐसा था जब पूजा ने खुद एक शो में बताया था कि सलमान खान उनका क्रश थी 90's का वो दौर जब शुटा बच्चन की शादी निखिल नंदा से हुई लेकिन इस शादी से पहले पूरिश की दरों में सलमान खान की फिल में शुटा बच्चन देखने जाया करती थी इसी कारण से शुटा नंदा बच्चन के लिए बाकरी में सलमान खान बहुत जादा पिल थी तो ये तो सलमान खान के वैन है शुरता बच्चन लेकिन वहीं सलमान जिनके साथ कभी शुरता नंदा बच्चन का बहुत जादा अच्छा रिष्टा कभी नहीं रहा वो श्वेता बच्चन जो है सलमान खान की तारीफ करती भी शायद ये बात बताते भी कई लोगों को हैरान करें कि वो इश्वर्या को क्रिटिसाइज करती है तरसर इश्वर्या राय बच्चन सोशल मीडिया पर बिल्कुल भी आक्टिव नहीं है जिसके कारण इश्वर्या राय बच्चन पर बात करने वाली स्वेता बच्चन ने एक बार भी ही सोचा कि वो क्यों आखिर अपनी सिस्टर इनलो को इमदारिस कर रही है खेर आपको बता देए कि श्वर्या ने जब सलमान खान को लेगा ये रास कोले थे कि सलमान उनके करश है लोग चौक गए थे क्योंकि श्वर्या ने सुनम कपूर की शादी के दौरान भी प्रिसेप्शन में सलमान के गाने पर डान्स गिया था और लोग ये देखते ही रह गहे थे जिहां के फिल्म का गाना जुम्मे की राज पर पकवाम देदी नज़र आई थी श्वेता नंदा बच्चन और सलमान उनकी फेवरिटे ये दोनों ने कहा ही था कॉफी विद करन शो है करन जोहर का जहां इंवेस्टिंग रेविलेशन से श्वेता बच्चन में थे जो हमेशा आपने पती निकिन लंदा के साथ रिष्टे को लेकर विवादों में गिरी रहती है श्वेता कहा जादा है कि इनका तलाख होने वाना था लेकिन तलाख हुआ नहीं क्योंकि बच्चन फैमली की रिपिटिशन बहुत मायने रखती थी और इस तरह के जो हैं इलसाम लग सकते थे श्वेता पर कि उन्होंने कलद किया इसलिए श्वेता को तलाग देने से तो मन किया गया लेकिन फ़नी एपिसोड्स जो हमेशा ही श्वेता और अभी शेक बच्चन सामने आमने होने पर शेर किया करते हो उन्होंने एक बार कुछ ऐसा फन किया जो उन पर भारी भी पर आज हम आपको बताना शाहिंगे श्वेता बच्चन ने कुछ इंक्रस्टिंग सल्मान खान को अपना प्रश कहने वाली श्वेता नंदा बच्चन की बाद की जाए तो नेकिन नंदा से वो दूर पिछली कई सालों से रह रही है लेकिन इंक अतलाक में हुआ प्रीदों में एक दूशे से दूब रहकर भी खुश है अपने के परिवार वाले हमेशा मॉम देल से बहुत प्यार करने की वज़ए से श्वेता बच्चन भी है अपनी पच्चों से भी बहुत प्यार करती है नभया नभीन नंदा हो या फिर अगस्त्या नंदा लेकिन बात चाहते सल्मान भी हो रही ही निकी एक्सलेटी लग यानि कि यह हम बात रश्वर्या बच्चन वो एक्रिस है जिन पर श्वेता बच्चन का गुस्सा निकला आया था वो ने कहा था कि वाटसेट ग्रूप में श्वर्या रिस्पॉंस नहीं देती उनका यह लेत लतीफ होना ही श्वेता को पसंद नहीं वो बहुत जादा सोशल मीडिया पर एक्टिव रहती है लेकिन इसकी अबावजूद भी सोशल मीडिया से उनकी खास लगाम नहीं जिसके कारण कहीं बार श्वेता को परिशानी से ब्यूदना पड़ता है उनसे बात करने में तखनीफ होती थी श्वेता जोगी शारू खान, सल्मान खान, आमिर खान, अक्षे कुमार रजदेवगन दिटिव रोशन को प्रेट देने वारी थी बॉलोली इंडस्ट्री में एकाम जलता है तो फिर किस तरह से श्वेता नंदा बच्चन के इंप्राइसमेंट वाली बाब की जाए तो फि यहां सल्मान खान को बजरंगी भाईजान कहकर श्वेता ने खरी किसी को हैरान कर दिया था ओनेस्ट डिके से होटनेस के मामने में सल्मान खान को सबसे होट माती है श्वेता बच्चन उन्होंने कहा कि सलमान खान के बाद विदिक रोशन इसके नीचे शारू खान आते हो और फिर आमिर खान, अक्षे कुमार फिरार्मेर और फिर आज़ते हो रेटिंग के बाद हो तो उन्हों इस तरह से रेटिंग देने जाहेंगे पुस्ट करन ने भी पुछा, इस सलमान बॉज हर टिनेस प्रश, अभिशेक बच्चन ने कहा नो आमिर, करन तिनसिक, करन ने फिर कहा आमिर बॉज, तो उन्होंने कहा, शोयता बच्चन ने फिर आंचर दिया, फर्स्ट इट वोज सलमान खान, यानि कि सलमान खान ही उनके प सब्सक्राइब आपको बताना शाहिं कि हमारे इस खास रोप में शुटनना बच्छन रीपा स्टेट में दिया और कहां आपको बताना शाहिं कि कहीं रखें शुटन की करश सल्मान खान जब अले तो इसकी बच्छा थी उनकी फिल्में जो बोड़ देखा परते थी इसकी अलावा कि सब शेक ट्रिवियर करने वाले थी सचाए कि वह मुंबई में थे और फंटास्टिक कॉल आया था फ्रैंटिक कॉल्स आया था शुटा बच्छन से अबागी कजन से अने प्यार किया फिल्म को लेकर और इसके बार पास्ट में सुन को देखने जाना था और इ सुनकर लोग काफी चौक गये थे बता दे हम आपको अब शेक बच्चन कई रास को चुकिया मताब बच्चन का अपने बेटी को तारीफ करना और फोटो कलास को शेर करना करता इशारा कि अमिताब अपने बेटी को लेकर कितना प्राउड है वहीं आपको यह बहता दे कि श दो श्वेता नंदा बच्चन के स्टेटमेंट से हमने आपको रूबरू कराया श्वेता नंदा बच्चन ने क्या क्या कहा वो हमने आपको बताया श्वेता नंदा बच्चन के स्टेटमेंट सलमान खान को लेकर इश्वरया राय बच्चन को लेकर किस प्रकार के रहें और किस तरह के रहें ये सारी बाते हमने आपको बताई क्यों श्विता बच्चन सलमान खान को अपना क्रश कहकर लोगों के बीच सवाल खड़े कर गई ये तो अब श्विता से बहतर कोई नहीं बता सकता लेकिन यहीं है अमताग की बेटी की असलियत वो खुल कर रखती है अपन की फिल्मी दुनिया की कुछ ऐसी स्पेशल खबरे प्रजन करने के लिए हमारे शो में यानि की बॉलिवूड इंदस्ट्री के स्पेशल एपिसोड फ्लैश बैक बॉलिवूड में लेकर तब तक के लिए साथान रहें सुरक्षित रहें घर पर रहें और कोवीड की हर प्र की की बॉलिव लेकर टन करने के साथान रहें और करने के लिए में से विए हमारे दो की दो गवारे प्रज चूड़ ग्रेश अजज़ और कने की स्वेशल एगों की बॉलिवूड बॉलिवूड यड़ को एट रहें से